हेलो बच्चों, कैसे हो? बच्चों आज हम physical properties of non metals discuss करेंगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। Some physical properties of non metals are as under, ठीक है। फर्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी है non metals की कि ये ना तो मेलिएबल हैं ना डक्टाइल हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ non metals are neither malleable nor ductile, ठीक है। They are brittle, ठीक है बच्चों। non metals ना ही मेलिएबल होते हैं ना डक्टाइल्स होते हैं, ना इनको बीट करके हम इनकी शीट्स बना सकते हैं ना इनसे हम तारें बना सकते हैं, ठीक है। ये ब्रिटल होते हैं। ब्रिटल मीन्स जो इजीली ब्रेक हो जाए, ठीक है। ब्रिटल मीन्स ब्रेक इजीली, जो आसानी से टूट जाए, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे। non metals हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं एक्सेप्ट कार्बन, ठीक है। कार्बन की एक फॉर्म है जिसको ग्रेफाइट कहते हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। बाकी non metals इलेक्ट्रिसिटी और हीट को कंडक्ट नहीं करते हैं। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ non metals do not conduct heat and electricity, ठीक है, एक्सेप्ट कार्बन, ठीक है। non metals हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं एक्सेप्ट कार्बन, ठीक है। कार्बन की एक फॉर्म है जिसको ग्रेफाइट कहते हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, ठीक है। Carbon in the form of graphite conducts electricity. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट Physical property है non metals की कि non metals लस्चरस नहीं होते हैं, यानी कि वो शाइनी नहीं होते हैं, उनकी शाइनी सरफेस नहीं होती है, वो डल होते हैं। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ non metals are not lustrous. ठीक है, they are dull, they don't have shiny surfaces. ठीक है, non metals लस्चरस नहीं होते हैं, वो डल होते हैं, उनकी शाइनी सरफेस नहीं होती है। ठीक है बच्चों, फिर उसके बाद non metals ज़्यादातर सॉफ्ट होते हैं, ठीक है, एक्सेप्ट डायमंड जो कि हार्ड है। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ non metals are soft except diamond. Which is hard. Non metals generally soft होते हैं डायमंड के अलावा, डायमंड हार्ड होता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट फिफ्थ प्रॉपर्टी कौन सी है non metals की? Non metals या तो सॉलिड होते हैं या लिक्विड होते हैं। ठीक है, non metals या तो सॉलिड होते हैं या लिक्विड होते हैं या गैसेस होती हैं, यानी कि ये तीनों फॉर्म्स में पाए जाते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ non metals may be, may be solids, liquids और गैसेस एट रूम टेम्परेचर। ठीक है, non metals सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड्स भी हो सकते हैं और गैसेस भी हो सकते हैं। ठीक है, रूम टेम्परेचर पे। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं, हमारे पास सल्फर और फास्फोरस, ये सॉलिड्स हैं, ठीक है। उसके बाद ब्रोमीन, ये भी एक नॉन मेटल है, ये लिक्विड होता है, ठीक है। उसके बाद जैसे हाइड्रोजन है, उसके बाद ऑक्सीजन है, उसके बाद क्लोरीन है, उसके बाद नाइट्रोजन है। ये क्या हैं? ये गैसेस हैं, ठीक है बच्चों। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, non metals कुछ सॉलिड होते हैं, कुछ लिक्विड होते हैं, कुछ गैसेस होते हैं रूम टेम्परेचर पे। जैसा कि यहाँ पे हमने कुछ एग्जांपल्स ली हैं। सल्फर और फास्फोरस हमारे पास सॉलिड हैं, ब्रोमीन लिक्विड है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, नाइट्रोजन ये गैसेस हैं, ठीक है। ये हैं कुछ एग्जांपल्स। नेक्स्ट Physical property है non metals की कि ये, अ, यानी कि इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट लो होता है मेटल से, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ non metals have low melting point and boiling point than metals. इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट लो होता है मेटल्स से, ठीक है बच्चों। अब बारी आती है नेक्स्ट प्रॉपर्टी की। नेक्स्ट प्रॉपर्टी ये है कि non metals इनकी लो डेंसिटी होती है, ठीक है, यानी कि ये लाइट सब्सटेंसेस होते हैं, हल्के सब्सटेंसेस होते हैं। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ non metals have low densities. That is non metals are light substances, ठीक है। Non metals की लो डेंसिटी होती है, यानी कि ये लाइट सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है ये नॉन सोनोरस होते हैं, यानी कि ये कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं, कोई रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं जब इनको हिट किया जाता है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ They are non sonorous, ठीक है। They do not produce ringing sound when hit by an object, ठीक है। non metals non sonorous होते हैं, वो रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं जब इनको किसी ऑब्जेक्ट से, किसी चीज़ से हिट किया जाता है, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी है non metals के बहुत सारे कलर होते हैं, यानी कि ये डिफरेंट कलर्स में पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख सकता हूँ non metals have many different colours, ठीक है। non metals के बहुत सारे कलर्स होते हैं, यानी कि ये बहुत सारे कलर्स में पाया जाता है या पाए जाते हैं, ठीक है। non metals के बहुत सारे कलर होते हैं, ये बहुत सारे कलर में पाए जाते हैं। हम कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, जैसे कि सल्फर है, सल्फर का येलो कलर होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम फास्फोरस लेते हैं तो फास्फोरस का कलर कैसा होता है, रेड या white. Phosphorus is red और वाइट इन कलर, ठीक है। उसके बाद अगर हम ग्रेफाइट लेते हैं, ग्रेफाइट का ब्लैक कलर होता है। फिर अगर हम क्लोरीन लेंगे, क्लोरीन का येलोइश ग्रीन कलर होता है, ठीक है। अगर हम हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की बात करेंगे तो ये कलरलेस होते हैं, यानी कि इनका कोई कलर नहीं होता है, ठीक है। non metals बहुत सारे कलर्स में पाए जाते हैं। सल्फर का येलो कलर होता है, फास्फोरस का कलर रेड या वाइट होता है, ग्रेफाइट का ब्लैक कलर होता है, क्लोरीन येलोइश ग्रीन कलर होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का कोई कलर नहीं होता है, यानी कि ये कलरलेस होते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये थी कुछ physical properties non metal की। मुझे उम्मीद है कि आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक नमस्कार।